नमस्कार दोस्तों, nice mathematics चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ZEYA SIR और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा twelve class exercise 5.5 question number 11 तक हम लोगों ने पिछले वीडियो में कर लिया था। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 से आगे करेंगे। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, ये एक्सरसाइज 5.5 NCERT बुक का है कि find d y by d x. हम लोगों को यहाँ क्या करना है, इसमें d y by d x की वैल्यू निकालनी है। यहाँ जो है x to the power y दिया हुआ है और y to the power x दिया हुआ है। तो इस तरह के सवाल हम लोग किए हैं। इसमें हम लोग इसको मान लेंगे u, इसको मान लेंगे v। लिखेंगे let u equal to x to the power y and v equal to y to the power x। तो अब ये हो गया हमारा u, अब ये हो गया हमारा v। तो अब ये क्या हो जाएगा, therefore u plus v equal to one. अब ये हो जाएगा d u by d x plus d v by d x equal to zero. One का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, जीरो। इसका नाम दे दीजिए एक। यानी कहने का मतलब ये है कि इस टर्म को जब हम u मानेंगे, इसको भी मानेंगे तो u plus भी क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ लिखे हुए हैं। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, d का differentiation d u by d x, v का differentiation d v by d x और वन का डिफ्रेंसिएशन जीरो। अब हम d u by d x निकालेंगे, d v by d x निकालेंगे, दोनों को इसमें रख देंगे, हमारा d y by d x निकल जाएगा। आइए करते हैं। तो <clears throat> यहाँ लिखेंगे सिंस u equal to क्या लिखे हैं हम लोग, x to the power y, taking log both sides, both sides we get, दोनों तरफ हम log लेंगे तो क्या हो जाएगा, log u equal to y log x। इधर लेंगे तो log u, इधर लेंगे तो ये पावर साइड में आ जाएगा y log x। अब क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे differentiating with respect to x we get, क्या हो जाएगा, log u का one by u d u by d x, y का उतार दीजिए log x का one by x plus log x उतार दीजिए, y का dy by D x. तो अब हमको क्या चाहिए, क्या निकालना है, d u by d x निकालना है। तो d u by d x equal to u, ये हो जाएगा y by x plus log x d y by d x. अब u का वैल्यू यहाँ रख दीजिए। U का वैल्यू क्या है, x to the power y, तोड़िए ब्रैकेट को, तो <clears throat> या एक लाइन और आगे बढ़िए, y by x plus log x d y by d x. अब v का निकालेंगे, फिर लिखेंगे नाउ v इक्वल टू कितना है, v इक्वल टू हम लिए हैं y to the power x। यहाँ भी log लेंगे तो क्या हो जाएगा, log v equal to x log y। Differentiating with respect to x we get, तो one by v d v by d x, x को उतारेंगे तो log y का one by y d y by d x plus log y को उतारेंगे x का हो जाएगा वन, छोड़ दीजिए। अब क्या हो जाएगा, d v by d x equal to, ये भी उधर चला जाएगा, v का वैल्यू क्या है y to the power x है, एक के बाद डायरेक्ट लिख दीजिए x by y d y by d x plus log y, इसको बंद कर दीजिए। तो अब देखिए ये हुआ d u by d x का value, d u by d x निकालिए, इसका नाम दे दीजिए दो, इसका नाम दे दीजिए तीन। अब गौर कीजिए, यहाँ है d u by d x का वैल्यू, यहाँ है d v by d x का वैल्यू। डिफ्रेंशिएशन निकालने आपको आता है, सिंपल वे में हम लोगों ने निकाल दिया, d u by d x का वैल्यू निकाल दिया, d v by d x का वैल्यू निकाल दिया। अब इस दोनों वैल्यू को ले आकर के इक्वेशन वन में पुट करेंगे, अपने आप d y by d x निकल जाएगा। तो फटाफट इसको नोट कीजिए, हम आगे करते हैं। हाँ, तो अब क्या करेंगे हम लोग, वन टू और थ्री से वैल्यू को निकालेंगे। तो लिखेंगे from one two and three we get, ये हो जाएगा। अब देखिए वन में क्या था, d u by d x plus d v by d x equal to zero. तो d u by d x का वैल्यू है x to the power one y by x plus log x d y by d x, ये हो गया d u by d x का वैल्यू। दूसरा है plus y to the power x, x by y d y by d x plus log y equal to zero. ये d u by d x का वैल्यू हो गया, ये d v by d x का वैल्यू हो गया, दोनों को जोड़ दिए क्या हो गया, जीरो हो गया। अब इससे हम d y by d x का वैल्यू निकालेंगे, तो ब्रैकेट तोड़ेंगे तो क्या होगा, x का पावर ये y है, नीचे से x ऊपर आएगा तो वन हो जाएगा, तो x का power y minus one y plus x का power y log x d y by d x plus x y का पावर x है, वो माइनस वन ऊपर आ जाएगा, d y by d x plus y का power x log y equal to zero. अब देखिए d y by d x यहाँ है, d y by d x यहाँ है, तो क्या हो जाएगा, x का पावर y log x और यहाँ है प्लस x y का पावर x माइनस वन। अब ये बाहर d y by d x common ले लीजिए, बाकी टर्म को उधर भेज देंगे, तो उधर भेजेंगे ये जाएगा उधर और ये जाएगा उधर, तो क्या है ये माइनस एक्स का power y minus one, x का power y minus one, y minus y का पावर x log y। चूँकि ये भी प्लस है और ये भी प्लस है तो दोनों उधर जाएगा, दोनों माइनस हो जाएगा। अब यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए, तो ये हो जाएगा x का power y minus one y plus y का पावर x log y और डिवाइडेड बाई, ये पूरा टर्म नीचे चला जाएगा, इधर क्या बचेगा d y by d x, तो ये उधर जाएगा तो x का पावर क्या हो जाएगा y log x ज्यों का त्यों नीचे चला जाएगा, प्लस x y का पावर x माइनस वन और यही आपका हो जाएगा आंसर। बस, तो इस तरह से हम लोग स्टेप वाइज काम करेंगे, बिल्कुल बनेगा। आप वीडियो को अंत तक देखिए, सारे सवालों को मैं बहुत ही अच्छे ढंग से आपको बता दूंगा। एक बार देखने के बाद बिल्कुल बात समझ में आ जाएगी और आपकी तैयारी हो जाएगी। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो फटाफट इसको नोट कीजिए, हम लेके आते हैं अगला क्वेश्चन। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है वह सीधा साधा सा देखने में ही सवाल है। आप सीधे इसको में हमको d y by d x निकालना है, कुछ मानने की आवश्यकता नहीं है। दोनों तरफ लॉग ले लीजिए, लॉग लेकर डिफरेंशिएट कर दीजिए, हो जाएगा। लिखेंगे taking log both sides we get, दोनों तरफ लॉग लेने पर क्या हो जाएगा x log y equal to y log x. अब इसको सीधे डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, आंसर निकल जाएगा। Differentiating with respect to x we get, क्या हो जाएगा ये, x को उतारिए, y का वन बाई वाई, आप लॉग y का वन बाई वाई और y का d y by d x plus log y को उतारिए, x का वन होता है छोड़िए हटाइए, y को उतारिए वन बाई एक्स, x का मतलब लॉग x का वन बाई एक्स, x का वन तो वन को नहीं लिखेंगे, प्लस लॉग x को उतारिए और d y by d x हो जाएगा। अब d y by d x वाले को एक तरफ ले आइए, अब बिना d y by d x को एक तरफ ले जाइए, तो ये हो जाएगा x by y d y by d x minus log x d y by d x equal to y by x minus log y. बहुत आसान। अब ये दोनों में से क्या करेंगे, d y by d x common ले लेंगे, तो x by y minus log x d y by d x और ये हो जाएगा आपका y by x minus log y. अब d y by d x का वैल्यू निकालना, इसको इधर रखेंगे, बाकी को उधर भेज देंगे। तो d y by d x equal to आपको ये अब y by x minus log y divided by x by y minus log x, ये हो गया। अब इसको थोड़ा सिंपल वे में कर दीजिए, यहाँ से d y by d x equal to L C M x लेंगे तो ऊपर हो जाएगा y minus x log y, x log y divided by x, और नीचे वाले का तो ये ऊपर आ जाएगा y बाई एक्स, यहाँ बाहर कर लीजिए, नीचे वाला में x minus y log x, simple बट्टा का जोड़ घटाव कर दिए, हो गया। तो इस तरह से आप काम कीजिए, ये नहीं है कि हम इसको यू भी एक क्वेश्चन में माने तो सबको वैसे ही मानते जाएं, या एगो में लॉग ले लिए शुरू में तो सब में ले लें। जैसा सिचुएशन रहेगा, जैसा क्वेश्चन रहेगा, वैसे हम लोगों को काम करना है। जैसे यहाँ y का पावर x है, x का पावर y है, दोनों इक्वल है एक दूसरे के, सीधे हमने अब कुछ नहीं माना, सीधे लॉग ले लिया, लॉग ले लिया, ये हमारा आसानी से सोल्व हो गया। नहीं तो इस तरह से हम लॉग लेंगे, और ये याद रखना है लॉग रिथम के जो रूल्स बताए हैं तीन चार, उसको याद रखना है, और लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स होता है, इसको भी याद रखना है। अब जैसे लॉग कॉस एक्स है तो लॉग कॉस एक्स का निकालेंगे तो पहला काम तो होगा क्या, वन बाई कॉस एक्स, फिर कॉस एक्स का निकालना होगा। <clears throat> या अगर मान लीजिए लॉग टेन वाई है तो क्या करेंगे, लॉग टेन वाई है तो one by tan y, tan y का फिर निकालेंगे, नहीं सेक स्क्वायर वाई, और उसके बाद फिर वाई का निकालेंगे, d y by d x होगा। तो इन चीज़ों को ध्यान रखना है, तब जा कर के हमारा काम बहुत ही सिंपल वे में बहुत ही आसानी से आसानी से हो जाएगा। तो इसको फटाफट नोट कीजिए, हम लेके आते हैं अगला क्वेश्चन।
हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, cos x to the power y equal to cos y to the power x। बहुत सिंपल सा सवाल है, दोनों तरफ आप क्या कीजिए, लॉग ले लीजिए। लिखेंगे taking log both sides, both sides का मतलब दोनों तरफ, we get, जब भी लॉग लेंगे दोनों तरफ लेंगे, ये ध्यान रखना है। तो इसका क्या हो जाएगा, y log cos x equal to x log cos y। Rule के हिसाब से पावर लॉग लेने पर बगल में आ जाएगा, डायरेक्ट लिख दिए कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये दो फंक्शन का प्रोडक्ट है, y into log cos x, ये cos into log cos y। अब इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए u into v वाले से, differentiating with respect to x we get, तो ये क्या होगा, y को उतारेंगे cos x का log cos x का वन बाई cos x और sin x cos x का माइनस sin x, x का क्या होगा वन तो छोड़ देंगे, अब प्लस, अब इसको उतारिए log cos x और y का लिख दीजिए dy by d x। Rule के हिसाब से u इंटू we अगर है तो मान लीजिए हमने u को उतारा, v को डिफ्रेंशिएट किया, यहाँ v को उतारा, u को डिफ्रेंशिएट किया, यही रूल है। अब इसको इक्वल टू x उतारेंगे तो one by cos y, log cos y का क्या हो गया वन बाई cos y और cos y का माइनस साइन y, और y का फिर dy by D x. ये इसको चेन रूल में हम स्टेप वाइज निकालते जाएंगे, गुना करते जाएंगे। प्लस लॉग cos y और x का वन हो गया, छोड़िए। अब इस सबको सजा करके dy by D x को एक तरफ ले आइए, ये क्या हो जाएगा माइनस वाई टेन एक्स, कैसे टेन एक्स हुआ, sine x by cos x tan x, ये माइनस है तो माइनस बगल में आ गया, वाई है तो वाई बगल में आ गया। इसको log cos x dy by d x equal to minus x tan y dy by d x plus log cos y। अब क्या करेंगे, dy by D x वाले को एक तरफ ले आएंगे और क्या करेंगे, ये dy by d x common लीजिए, क्या बचेगा यहाँ log cos x, log cos x, और वह इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, प्लस एक्स टेन वाई। अब ये बच गया इधर तो log cos y और ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा y tan x।
अब d y by d x value क्या हो जाएगा, d y by d x equal to log cos y, log cos y plus y tan x divided by ये log cos x plus x tan y, और यही हो गया आपका dy by D x का वैल्यू, और जो dy by D x का वैल्यू हुआ वह हो गया हमारा आंसर। तो इस तरह से आप स्टेप वाइज काम कीजिए, फटाफट सारे सवाल के आंसर आपको निकलते जाएंगे। प्रैक्टिस कीजिए, एक बार देखिए, दो बार अपने से बनाइए, बिल्कुल बनेंगे। बड़े बड़े सवाल देख के घबराना नहीं है। तो इसको फटाफट नोट कीजिए, हम लेके आते हैं अगला क्वेश्चन। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखने में भी छोटा है और बनाने में भी आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। यहाँ एक्स वाई है, क्या है एक्स वाई, इधर है x to the e to the power x minus y. तो अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ लॉग लेंगे और क्या करेंगे, लिखेंगे taking log both sides we get. Generally एक फंक्शन का पावर दूसरा फंक्शन है, जैसे x का y में है या y का पावर x में कोई फंक्शन है, तो वैसे सवाल में हमें लॉग लेना पड़ रहा है, ये ध्यान रखना है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, log x y equal to log e to the power x y. अब लॉग के रूल से प्रोडक्ट है तो क्या हो जाएगा, log x plus log y, और ये पावर बगल में आ जाएगा x minus y log e, और लॉग ई का मान कितना होता है वन। तो ये आपका हो गया log x plus log y equal to x minus y. अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, differentiating with respect to x we get log x का one by x, log y का वन बाई वाई, वाई का d y by d x, x का वन, वाई का d y by d x. एक चीज़ ध्यान आपको रखना है, जैसे हमने यहाँ लॉग वाई का one by y d y by d x किया, और यहाँ खाली वन बाई एक्स करके छोड़ दिया, छोड़ा नहीं, लॉग एक्स का वन बाई एक्स, आई एक्स का वन, तो one by x into one तो क्या होगा, वही होगा। अब वन कैसे, जैसे यहाँ d y by d x हुआ तो यहाँ एक्स है तो d x by d x होगा, तो d x by d x क्या होता है, वन होता है, इसलिए उसको हम लोग नहीं लिखते हैं, एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन। अब वाई वाले को एक तरफ लाइए, d y by d x क्या हो गया वन बाई वाई, हाँ ये इधर आएगा तो प्लस वन I equal to, ये आया इधर कॉमन ले लिए तो प्लस वन इसकी जगह पर बचा, ये वन यहाँ पहले से है और वन बाई एक्स उधर से चला जाएगा। अब क्या बचेगा, d y by d x One minus one by x divided by one by y plus one. अब इसको सॉल्व कर दीजिए, x minus one by x, ये गुना हो जाएगा वाई, वाई प्लस वन, ये हो जाएगा अब y by x, x minus one, y plus one, और ये हो जाएगा बाजार इस तरह से आपका बंद। तो इस तरह से आप काम करेंगे। इसमें अब क्या है, अब देखिए यहाँ तक तो हम लोगों ने सिंपल वे में इसको कर लिया, उसके बाद डेरिवेटिव्स निकालने तो आपको आता है, इसको डिफ्रेंशिएट कर दिए। अब कॉमन लेना, गुना करना, जोड़ना, घटाना, ट्वेल्व में पढ़ते हैं तो ये सब चीज़ आपको आता है, अंडरस्टूड है। इसमें क्या किए, dy by D x को इधर लाएंगे तो प्लस होगा, तो one by y d y plus d y by d x, तो कॉमन लेंगे तो यहाँ वन बाई वाई बचेगा, इसमें कुछ नहीं है तो प्लस वन बच जाएगा, ये इधर आया है तो प्लस हुआ है। और d y by d x निकालना है, ये उधर जाएगा तो डिवाइड करेगा, इसको सिंपली सॉल्व कर दिए। तो इस तरह से हम लोग सवाल को हल करेंगे। आप बने रहिए nice mathematics चैनल के साथ, आपको सारे प्रश्नों के हल बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। तो आज के क्लास बस इतना ही, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay bye.